दोस्तों, आज का जो यह वीडियो है स्पेशली आप लोगों कमेंट के आधार पर है। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट का ये कमेंट आ रहा था कि सर अभी बिहार एसएससी इंटर लेवल की जो भर्ती आई है तो बिहार से रिलेटेड तो आप सभी चीज़ों के बारे में बताए हैं। एक वीडियो में आप अदर स्टेट के बारे में बताइए कि अदर स्टेट के लिए कुल कितना सीट है, यानी अदर स्टेट का कितना कोटा है। दोस्तों देखिए, इसमें से कुछ चीज़ें के बारे में हो सकता है कि आपको पता होगा। सबसे पहले आपको बता दूं तो अगर आप अदर स्टेट यानी दूसरे राज्य से है तो बिल्कुल इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। हो सकता है कि आपको ये पहले से भी पता हो। अब देखिए दोस्तों, आप form fill up कर रहे हैं, एग्जाम दीजिएगा, तैयारी कीजिएगा, तो यहाँ पर सबसे मेन है रिजल्ट। तो आपका रिजल्ट होना चाहिए। इस रिजल्ट के लिए आपको कैसे तैयारी करना है हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए। अगर आप दोस्तों बिहार से है तो भी इस वीडियो को पूरा देखिए, आपके भी काम का ही है, कैसे क्या तैयारी करना है इसके बारे में भी सारा कुछ बताने वाले हैं। और दूसरी बात यहाँ पर यह है दोस्तों कि दूसरे राज्य का यानी कट ऑफ कितना क्या जाएगा, कितना क्वेश्चन बना लेंगे तो रिजल्ट हो जाएगा, फॉर्म भरने के लिए कौन कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए, कैसे क्या सिलेक्शन होगा, सिलेबस, योग्यता, यानी दोस्तों आपको अगले 10 मिनट में हर एक जानकारी मिलने वाला है। बिहार SSC Inter level की जो भर्ती आई है इसके बारे में आप लोगों को इसी वीडियो में संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके देखिए, और भी बहुत सारे चीज़ों के बारे में बताने वाले हैं जिसके बारे में आपको नहीं पता हो। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, ये जो वैकेंसी है टोटल ग्यारह हज़ार अंठानवे पदों पर है। तो सीटों की संख्या के बारे में तो हो सकता है कि आपको पता होगा भी। और दोस्तों आप सभी ये बताइए कि आप में से कितने ऐसे हैं जो ये वीडियो बिहार से देख रहे हैं, और अगर आप अदर स्टेट यानी दूसरे राज्य से है तो कहाँ से है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड, किस राज्य से है, आप सभी अधिक से अधिक कमेंट करके बताइए। आप लोगों का जिस अनुसार कमेंट रहता है तो यहाँ पर देखिएगा तो जो भी बिहार से रिलेटेड भर्ती आती है तो अदर स्टेट के बारे में भी आप लोगों को जानकारी दे देंगे, कितना क्या सीट है, कैसे क्या, सभी चीज़ों के बारे में। ये जो वैकेंसी है दोस्तों ग्यारह हज़ार अंठानवे पदों पर, तो आप में से सभी इस फॉर्म को भरने के लिए योग्य है। बस यहाँ पर जो कंडीशन है बारहवीं पास होना चाहिए। बारहवीं पास दूसरे राज्य से है या कहीं से भी है तो भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। परसेंटेज मार्क्स का यहाँ पर कोई कंडीशन नहीं है, यानी इंटर पास होना चाहिए। कुल सीटों की संख्या देखिएगा दोस्तों तो ग्यारह हज़ार अंठानवे, और ये नोटिफिकेशन देखिएगा तो दो दिन पहले आया है। तो हम आप लोगों को दोस्तों अभी दो दिन पहले नहीं, आज से दो महीने पहले ही इसके बारे में जानकारी आप लोगों को दे दिए थे। इतने पदों पर भर्ती आ रही है और सितंबर महीने में ही आ रही है हर हाल में। और आज से दस दिन पहले फिर से अपडेट दे दिए थे कि इसी महीने थर्ड वीक में वैकेंसी आ रही है, इसलिए आप सभी तैयार हो जाइए। यानी दोस्तों हम आप लोगों को जो भी जानकारी देते हैं हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक जानकारी देते हैं। तो अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो ये आपके काम का चैनल है, हम आप लोगों को तैयारी भी करवाते हैं और अभी से लेकर के बिहार एसएससी, बिहार दरोगा, बीपीएससी हर एक परीक्षाओं के बारे में अपडेट, भर्ती से रिलेटेड, एग्जाम से रिलेटेड सभी चीज़ों के बारे में मिलता है। तो आप सभी फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जुड़ जाइए। अगर आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा तब तो आपको बिहार SSC Inter level के बारे में हर एक जानकारी मिलेगा कि परीक्षा कब होगी, रिजल्ट कब आएगा, मेंस एग्जाम कब होगा, पीटी एग्जाम कब होगा। अगर आपको समय से सब चीज़ पता रहेगा तब तो आप उस अनुसार तैयारी कीजिएगा और रिजल्ट लीजिएगा।
चलिए दोस्तों, अब आप अन्य चीज़ों के बारे में देखिए। ये जो आपको सामने दिख रहा है दोस्तों, ये बिहार एसएससी इंटर लेवल द्वितीय इंटर स्तरीय भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। इंटर स्तरीय इसलिए नाम रखा गया है, इसमें जो क्वालिफिकेशन है बारहवीं पास। तो इससे पहले 2014 में फर्स्ट इंटर लेवल आई थी, इस बार द्वितीय इंटर स्तर या वैकेंसी आई है विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार तेईस के अंतर्गत। तो यहाँ पर क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है दोस्तों बारहवीं पास, ये जो बारहवीं पास आपका होना चाहिए, फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 11 नवंबर 2023 तक। दूसरी बात यहाँ पर एज का कंडीशन है, तो एज दोस्तों मिनिमम जो कंडीशन है 18 साल, मैक्सिमम की बात करें सैंतीस साल जनरल कैटेगरी के है। तो आप अदर स्टेट से है तो यहाँ पर आपको रिजर्वेशन का लाभ मिलेगा नहीं, आप जनरल कैटेगरी के अनुसार, यानी मैक्सिमम आपके लिए जो रहने वाला है सैंतीस साल। और यहाँ पर देखिएगा एज का जो लिमिट है दोस्तों ये एक अगस्त 2023 के अनुसार होना चाहिए। तो एक अगस्त यानी इसी साल अगस्त महीने में एक तारीख को अगर आपका 18 साल कंप्लीट है, बारहवीं पास है, तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए योग्य है। इसके अलावा दोस्तों इसमें अब कोई भी टर्म कंडीशन वाला चीज़ नहीं है। एक और चीज़ होगा आपको कि यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट ये सब चीज़ें मांगा जा रहा है। तो टाइपिंग टेस्ट की बात करें दोस्तों यहाँ पर तो कुछ ऐसे पोस्ट है जिसमें टाइपिंग नहीं है, ये सब भी आप लोगों को सभी चीज़ों के बारे में बता देंगे। तो आप में से कौन-कौन टाइपिंग टेस्ट के बारे में जानना चाहते हैं, कौन-कौन से ऐसे पोस्ट है कंप्यूटर सर्टिफिकेट, तो देखिए यहाँ पर सभी पोस्ट के लिए नहीं है, कुछ ऐसे पोस्ट है जिसमें टाइपिंग कंप्यूटर ये सब चाहिए। अगर आपके पास कोई भी डिग्री है तो आप अटैच कर दीजिएगा फॉर्म में, छः महीने या फिर तीन महीने, जो भी साल भर वाला जो भी है तो आपको अटैच कर देना है। वैसे अगर नहीं भी है तो आप अभी कंप्यूटर वालों से संपर्क कर सकते हैं, आप अपना तैयारी करके फिर ये सब सारा चीज़ें कर सकते हैं। टाइपिंग ये सब जो चीज़ें मांगा जाएगा फाइनल सिलेक्शन के समय, लेकिन अभी डॉक्यूमेंट ये सब चीज़ें चाहिए तो आपको अभी से अपना प्रिपेयर ये सब चीज़ें ध्यान रखना है कि हमें टाइपिंग ये सब भी देना है। सभी पोस्ट के लिए टाइपिंग नहीं है। और इसमें दोस्तों आपको जो सिलेक्शन होने वाला है ऑफलाइन ओएमआर सीट पर परीक्षा ली जाएगी। ऑब्जेक्टिव टाइप का ये एग्जाम है, पीटी मेंस दो चरण है, इसके बाद है टाइपिंग टेस्ट, इसके बाद फाइनल सिलेक्शन आपका होगा। फिजिकल ये सब चीज़ें कुछ इसमें नहीं है, तो बस आप एग्जाम में अच्छा मार्क्स लाइए, बस सिलेक्शन लीजिए। अभी दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, प्रारंभिक परीक्षा यानी कि पीटी एग्जाम पास करना है। इस पीटी एग्जाम में टोटल जो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा डेढ़ सौ, यानी टोटल 150 क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें बहुत ज़्यादा स्कोर यानी 130-40 करना पड़ेगा, तो ऐसा नहीं है। सीट बहुत अच्छा खासा है, तो सीट अधिक रहने के कारण से कम पर सिलेक्शन होने वाला है। अब कम का मतलब ये नहीं कि बहुत कम। दूसरी बात यहाँ पर देखिएगा निगेटिव मार्किंग वन बाय फोर और तीसरा चीज़ दोस्तों इसमें टाइम जो है आपको दो घंटा पंद्रह मिनट का दिया जा रहा है। अब आप सोच रहे होंगे मैथ रीजनिंग एसएससी रेलवे वाला पैटर्न पर आएगा, हम फटाफट बना लेंगे, तो ऐसा नहीं है। इसमें जो है दोस्तों टोटल 80 क्वेश्चन मैथ रीजनिंग से 75 पिछली बार पूछा गया था, अभी सचिवालय सहायक में मैथ रीजनिंग का जो वेटेज कर दिया गया 80 क्वेश्चन का, अस्सी इक्यासी तक पूछा गया है। इस 80 में दोस्तों लगभग आपको पैंसठ क्वेश्चन रेलवे एसएससी वाला पैटर्न का दिखेगा।
बाकी पंद्रह जो क्वेश्चन है इसमें से तीन चार ऐसे टॉपिक है, पांच टॉपिक ऐसे है जो अन्य जनरल कंपटीशन में मैथ की ही बात करें, जैसे देखिए परमुटेशन, कम्बिनेशन, ये सब चीज़ें नहीं पूछा जाता, तो इसमें स्पेशली पूछा जाता है। ये सब आपको देख करके जाना। इसी तरह से रीजनिंग में तो यानी आप जो बिहार एसएससी का पैटर्न है, इस पैटर्न पर आप तैयारी कीजिएगा तो अस्सी का अस्सी आप बना लीजिएगा, आपके लिए मुश्किल नहीं रहने वाला है। अगर आप सही दिशा में सही तैयारी करते हैं तभी सिलेक्शन हो पाएगा, नहीं तो आप सोचिएगा कि हम खूब पढ़ रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, सिलेक्शन हो जाएगा, तो ऐसा तो होगा नहीं। आप सही दिशा में तैयारी कीजिएगा, जो BSSC का पैटर्न है उस अनुसार, तभी रिजल्ट हो पाएगा। और आप लोगों के लिए दोस्तों यहाँ पर देखिएगा तो 100 प्लस क्वेश्चन बैंक बिहार में पिछले 20 साल में जितने भी परीक्षा लिए गए हैं, चाहे बीएसएससी हो या फिर बीपीएससी हो, बिहार दरोगा हो, आप देखिएगा सभी एग्जाम का आप लोगों को क्वेश्चन बैंक दोस्तों यहाँ पर प्रोवाइड करवा दिया। अब इस प्रीवियस ईयर से आपको होगा क्या, बिहार एसएससी में खास करके अगर आप पूरा का पूरा स्कोर करना चाहते हैं मैथ रीजनिंग में थोड़ा कम तैयारी करके भी, तो प्रीवियस ईयर में बिहार एसएससी में सभी एग्जाम में मैथ पूछा जाता है, रीजनिंग पूछा जाता है, तो उसको आप अगर अच्छे से कंप्लीट कर लेते हैं, जो अस्सी वेटेज है मैथ रीजनिंग वाला, ये आपका आसानी से पूरा का पूरा हो जाएगा। बीपीएससी में भी कुछ परीक्षाएं देखिएगा, एलडीसी से रिलेटेड, असिस्टेंट से रिलेटेड, ये सब परीक्षाएं ली जाती है, उसमें भी मैथ रीजनिंग पूछा जाता है। तो ये आप लोगों को देखिएगा दोस्तों तो Success Planet एप्लीकेशन पर मिल जाएगा। अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, तो देखिए अभी आपको संपूर्ण तैयारी के लिए अभी ये स्पेशल ऑफर चल रहा है, तो जाइए आप सभी फटाफट एप्लीकेशन से जुड़ जाइए। एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर पर आप सभी Success Planet लिखकर सर्च कीजिए, एप्लीकेशन आएगा और इसके बाद आपको इंस्टॉल करके लॉगिन कर लेना है। फिर कोर्स का बैनर दिखेगा, आप सभी परचेज कर लीजिए। उसी कोर्स में दोस्तों आप लोगों को सभी प्रीवियस ईयर प्रोवाइड करवा दी है। बाकी जो पैटर्न है मैथ रीजनिंग जीके साइंस, उसकी पूरी तैयारी करवाएंगे। करेंट अफेयर्स भी आपको पढ़ना है, साइंस भी इसमें अच्छे लेवल का पूछा जाता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका आसानी से सिलेक्शन हो जाए तो आप सभी को इस कोर्स के साथ ज़रूर जुड़ जाना है। यहाँ पर जो दोस्तों आपको दिख रहा है ये बिहार एसएससी का सिलेबस है। तो सिलेबस में देखिए यहाँ पर तीन चरणों में कंप्लीट होगा। सबसे पहले अभी आपको क्या करना है, पीटी एग्जाम पास करना है, प्रारंभिक परीक्षा। तो अभी आपका मेन फोकस यही होना चाहिए। और आपको शुरू में ही बता दिए कि टाइपिंग टेस्ट बाद में होता है। मेरिट जो आपको बनेगा दोस्तों मेंस एग्जाम यानी मुख्य परीक्षा में मार्क्स के आधार पर। तो अभी सबसे पहले आप पीटी एग्जाम पास कीजिए। पीटी एग्जाम में टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा। इस डेढ़ सौ में से दोस्तों अस्सी क्वेश्चन मैथ रीजनिंग का वेटेज रहने वाला है, जिसमें से लगभग अट्ठाईस क्वेश्चन मैथ से पूछा जाएगा, बावन तिरपन चौवन क्वेश्चन तक रीजनिंग से पूछा जाता है। बाकी देखिएगा तो दस से बारह करेंट अफेयर्स है, अट्ठाईस से तीस जो है यहाँ पर साइंस का वेटेज रहने वाला है, यानी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पर्यावरण, और बाकी जो है दोस्तों ये जीके सेक्शन रहने वाला है। और एग्जाम में क्या होता है कि सभी विषय से मिक्स करके डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पर आपके लिए टाइम मैनेज बहुत मायने रहने वाला है। तो यहाँ पर टाइम मैनेज के लिए क्या किए हैं दोस्तों, आपको ज़्यादा समय लगेगा मैथ रीजनिंग में।
एक यहाँ पर देखिएगा मैथ रीजनिंग का स्पेशल टेस्ट चलेगा, जिसमें आप लोगों को 20 से 25 रोज़ जो है यहाँ पर टेस्ट होगा मिक्स करके। और इसके लिए आपको अगर 25 क्वेश्चन टेस्ट में रहेगा, 25 मिनट 20 रहेगा 20। इसमें सभी तरह का जो पैटर्न है उसी तरह का क्वेश्चन और उसका वीडियो डिस्कशन भी आप लोगों को करवा देंगे। तो ये मैथ रीजनिंग वाला स्पेशल एक कोर्स शुरू कर रहे हैं, उसमें आप लोगों को मिलेगा। और बाकी संपूर्ण तैयारी तो उसमें भी आप लोगों को मैथ रीजनिंग सारा कुछ तैयारी हो जाएगा। और जी के साइंस जो पैटर्न है उसी अनुसार प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सारा कुछ आप लोगों को दे रहे हैं। तो अगर आप एक सीरियस स्टूडेंट है, हर हाल में चाहते हैं कि इतना अधिक पदों पर भर्ती आई है और मेरा सिलेक्शन हो जाए, देखिएगा इसमें जितने भी पोस्ट है सभी ऑफिशियल वर्क का है, तो यानी ऑफिस वाला जॉब है, इसलिए आप सभी को जम के तैयारी करना है। और यहाँ से आप सीट देखिए, सीट देखिएगा दोस्तों तो आप फुल मोटिवेट हो जाइएगा। आपको लग रहा होगा कि मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, हम अदर स्टेट से, मेरा कट ऑफ है जाएगा ऐसा, तो यहाँ पर देखिए ऐसा कुछ नहीं है। आप देखिएगा ऐसा है दरोगा की भी भर्ती आती है तो बहुत सारे अदर स्टेट वालों छात्रों का सिलेक्शन होता है। बीपीएससी में आप देखिएगा तो पैंसठवीं बीपीएससी का टॉपर भी मध्य प्रदेश का ही था। तो ऐसा यहाँ पर बिहार में ये नहीं है कि आप अदर स्टेट से है तो फिर आपके साथ कुछ यहाँ पर भेदभाव होने वाला, ऐसा कुछ नहीं है। बस आप तैयारी कीजिए, मार्क्स लाइए, आपका सिलेक्शन आसानी से होने वाला है। यहाँ पर आप देखिएगा दोस्तों, अभी देखिएगा एक लेटेस्ट एग्जाम की बात करें तभी बिहार में जुडिशियल सर्विस यानी न्यायिक सेवा जिसमें जज बनते हैं तो उसमें भी देखिएगा तो झारखंड के टॉपर है, ये गर्ल्स टॉप की है, झारखंड की है। तो यहाँ पर आप देखिएगा दोस्तों सीटों की संख्या को लेकर, तो आपके लिए जो सीट है यहाँ पर अनारक्षित यानी अनरिजर्व्ड यूआर का जो भी सीट है यहाँ पर आपको दिख रहा है, ये सब के लिए ये ओपन कोटा है। अब आपको लग रहा होगा कि 10% ये सब कोई कंडीशन है, तो ऐसा कोई कंडीशन नहीं है। आप देखिएगा इस नोटिफिकेशन में भी और बिहार सरकार की ओर से ऐसा कोई भी नियम नहीं बनाया गया है कि दूसरे राज्य वालों के लिए 10% का कंडीशन, ये सब चीज़ें। आपके लिए जो टोटल सीट है दोस्तों ग्यारह हज़ार अंठानवे में से पाँच हज़ार चौंसठ सीट, ये पाँच हज़ार चौंसठ सीट सब के लिए है, बिहार वालों के लिए है। अगर आप दूसरे राज्य उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, झारखंड कहीं से भी है, ये यूआर का सीट सभी के लिए है। इसमें जिसका भी मार्क्स अच्छा आएगा उसका सिलेक्शन होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि हम अदर स्टेट से है तो आसानी से ले लेंगे, तो ऐसा नहीं है। देखिएगा बिहार के भी स्टूडेंट बहुत ज़्यादा तैयारी करते हैं, सभी देखिएगा तो सबका सपना ही रहता है गवर्नमेंट जॉब का, तो इसलिए आपको इस कंपटीशन में आना है तो जम के आपको तैयारी करना पड़ेगा, तभी सिलेक्शन हो पाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको कितना क्वेश्चन पर रिजल्ट होने वाला है। सीटों की संख्या तो आप देख लीजिए, देखिए रिजल्ट की बात करें तो यानी जो जनरल का कट ऑफ जाएगा वो आपका कट ऑफ रहने वाला है। तो आपको दोस्तों हर हाल में 110 प्लस स्कोर लगभग करना पड़ेगा। अभी के समय में कंपटीशन बहुत बढ़ गया है और ये यूआर का सीट है तो सबके लिए सीट होता है। बिहार में जो रिजर्व कैटेगरी वाले हैं वो भी अगर अधिक मार्क्स लाएंगे तो यूआर वाले सीट पे जाएंगे। तो इसलिए आप सभी को जम के तैयारी करना और आपका हर हाल में टारगेट रहना चाहिए कि हम 115 स्कोर कर ले। और ये 115 मुश्किल नहीं है, बस आप मैथ रीजनिंग में पूरा स्कोर कीजिएगा। और हम आप लोगों को जो तैयारी करवा रहे हैं दोस्तों, सही दिशा में सही तैयारी, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो बिहार बिहार एसएससी का जो पैटर्न है उसी पैटर्न पर आप लोगों को तैयारी करवाएंगे। जैसा मैथ का क्वेश्चन पूछा जाता है, रीजनिंग का, जीके का, साइंस का। ये नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा आउट ऑफ सिलेबस पढ़ा देंगे। आउट ऑफ सिलेबस पढ़ने से क्या होगा कि आपको समय भी बर्बाद होगा और एग्जाम में क्वेश्चन नहीं बनेगा। तो यहाँ पर आप देखिएगा एक झलक यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, जैसे BSSC Inter level ये 9 दिसंबर 2018 सभी का प्रीवियस ईयर दे दिया है। दूसरी बात दोस्तों, आपको वन लाइनर फॉर्मेट में भी देने वाले हैं जिससे आप याद कर पाए, जिस तरह से बुक में रहता है। प्रीवियस ईयर जीके साइंस वाला क्वेश्चन चार पाँच बार देखिएगा, कंठस्थ हो जाएगा। और प्रीवियस ईयर से अच्छा खासा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो सारा कुछ आप लोग करवा रहे हैं और इतनी बेहतरीन तैयारी करवा रहे हैं दोस्तों कि आपको रिजल्ट को लेकर सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। बस जो भी चीज़ें आप लोगों को तैयारी करवा रहे हैं आप उस अनुसार तैयारी करिए, सभी को कंप्लीट करते चलिए और बस रिजल्ट को लेकर आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है, आपका आसानी से रिजल्ट होगा। एक और डॉट है दोस्तों एनसीएल, ये सबको लेकर देखिए एनसीएल यानी नॉन क्रीमी लेयर, तो जो बिहार वाले स्टूडेंट है उसको बनाना है आप लोगों को यहाँ पर कास्ट, रेसिडेंट यानी कि आवासीय, ये सब कुछ भी चीज़ें नहीं चाहिए। जनरल कैटेगरी से form fill up कर रहे हैं तो बस आपका क्वालिफिकेशन चाहिए, बाकी जाति से संबंधित कोई भी डॉक्यूमेंट आपको देने की ज़रूरत नहीं है। टाइपिंग को लेकर शुरू में ही क्लियर कर दिए हैं। और सबसे मेन बात यह है दोस्तों कि आपके पास ज़्यादा समय भी नहीं है। परीक्षा जो शुरू होगी दिसंबर लास्ट में संभावना है, लेकिन अगर थोड़ा डिले होता है तो जनवरी सेकेंड वीक से परीक्षा शुरू हो जाएगी। तो साढ़े तीन महीने का लगभग समय है, तो सही दिशा में सही तैयारी कीजिए। जो BSSC का पैटर्न है उसी पैटर्न पर आपको मैथ रीजनिंग, जीके साइंस सभी का तैयारी करना है और आप सीमित तैयारी में भी सिलेक्शन आसानी से ले सकते हैं। तो जैसा कि आपको अभी बताए हैं, देखिएगा दोस्तों, तो आपको मेन फोकस मैथ रीजनिंग पर करना है, जीके पर भी करना है, साइंस पे भी करना है। जीके में इसमें थोड़ा हार्ड क्वेश्चन पूछा जाता है, तो जीके पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान ना दे करके मैथ रीजनिंग, साइंस और करेंट अफेयर्स पर ध्यान दीजिए। जीके में जो नॉर्मल क्वेश्चन रहेगा वो सबसे बनेगा, आधा क्वेश्चन आपका बन जाएगा, बाकी आधा हार्ड क्वेश्चन पूछा जाता है। और दोस्तों अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप सभी कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आप लोगों को उसका रिप्लाई भी कर देंगे। और अगर बहुत ज़्यादा डाउट रहता है तो फिर अलग से आपको वीडियो के माध्यम से सभी चीज़ों के बारे में डिटेल्स में बता देंगे।